Hello friends, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा DIY जो कि आपकी जितनी भी गई हुई जो ग्लो है, चार्मनेस है, उसको वापस लाएगा। स्पेशली जिनकी डल स्किन हो जाती है उनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है कि वो किस तरीके का मेकअप करें कि उनका मेकअप भी अच्छा लगे, उनका फेस भी अच्छा लगे। लेकिन ये ऐसा पैक है कि अगर आप मेकअप कम भी करेंगे तो भी आपका फेस काफ़ी शाइन करेगा, काफ़ी ग्लो करेगा। और ये टू स्टेप में मैं आपको ये पैक बताऊंगी जो कि आपकी स्किन भी काफ़ी अच्छी लगेगी। आप वीक में टू या थ्री टाइम ज़रूरी से अप्लाई कीजिए। स्पेशली फेस्टिव सीजन हो या हमने किसी मैरिज में जाना हो या फंक्शन में जाना हो तो हमें कुछ ऐसा चाहिए होता है जो हमारी स्किन को हाइड्रेट भी रखे और हमारी स्किन का इनर ग्लो भी इन्हेंस करे। तो ये ऐसा पैक है कि आपको ज़रूर इससे फ़ायदा होगा। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं कहना चाहूँगी कि अगर आप मेरी वीडियो, मेरा चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में मेरे साथ इसके रिजल्ट ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो फर्स्ट स्टेप जो है हमारा है क्लीनिंग का, जिससे कि हम अपने फेस की क्लीनिंग करेंगे, स्किन क्लीन करेंगे, ताकि हम जब नेक्स्ट स्टेप में अपना पैक अप्लाई करेंगे तो वो हमारी स्किन में अच्छे से वर्क करेगा और हमारे स्किन को अच्छा सा ग्लो देगा। और वो एक ऐसा पिंकी ग्लो देगा जिससे कि आपकी स्किन भी काफ़ी अच्छी लगेगी और आपके जो चीक्स हैं काफ़ी पिंकी पिंकी ग्लो लगेंगे उसे। तो फर्स्ट स्टेप में हम करते हैं क्लीनिंग। क्लीनिंग के लिए मैंने लिया है बेसन। मैंने यहाँ पे वन स्पून बेसन लिया है। अगर आपको अपने नेक एरिया पे या अपने हाथों पे भी अप्लाई करना चाहते हैं तो आप टू स्पून या थ्री स्पून भी ले सकते हैं। बेसन के साथ हम लेंगे वन स्पून कर्ड। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप उसकी जगह रॉ मिल्क भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे दही लिया है क्योंकि मेरे पास रॉ मिल्क नहीं था। तो इन दोनों में से आप कुछ भी ले सकते हैं, क्योंकि दही लीजिए या मिल्क लीजिए, उससे आपकी स्किन में काफ़ी अच्छा ग्लो आता है। क्योंकि दही और दूध में एक टाइप का एसिड होता है जो कि लैक्टिक एसिड होता है, जो कि हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। हमारी स्किन में काफ़ी अच्छी जितनी भी जो हमारी स्किन में रफनेस होती है उसको दूर करता है, मॉइस्चराइज करता है और हमारी स्किन में एक सॉफ्ट सपलनेस देता है। तो मैंने एक ऐसा पैक बनाया है जो कि आप एक एज अ पैक भी यूज़ कर सकते हैं और एज अ क्लीनिंग की तरह भी अपनी स्किन को यूज़ कर सकते हैं। आप अगर इसे डेली बेसिस पे भी यूज़ करते हैं या अगर आप इसे टू या थ्री टाइम यूज़ करते हैं वीक में तो भी आपको इससे काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है ये आपकी स्किन के लिए। तो ये ऐसा क्लीनिंग है कि आप अपने स्किन में अगर सोप नहीं भी अप्लाई करना चाहते, जिनको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है ड्राइनेस की, उनके लिए तो ये काफ़ी अच्छा है, जिससे कि आपकी स्किन में काफ़ी अच्छी ज़्यादा ग्लो देता है। इससे आपकी जितने भी जो ओपन पोर्स की प्रॉब्लम होती है या क्लॉग्ड पोर्स की प्रॉब्लम होती है वो भी सॉर्ट आउट हो जाती है। इन दोनों चीज़ों को मिक्स करके जब हम अप्लाई करते हैं तो हमारी स्किन को काफ़ी फ़ायदा मिलता है, जो कि हमें लैक्टिक एसिड भी मिल रहा है और साथ में मिल रहा है हमें जिंक, जो कि हमारी स्किन को काफ़ी अच्छा एक शाइन भी देता है और जिससे कि हमारी स्किन एक्सफोलिएट होती है, जिससे कि जितनी भी जो हमारी जो डेड लेयर होती है या डेड स्किन होती है वो सब रिमूव हो जाती है। जैसे जैसे आपकी जो न्यू स्किन आती है आपको वो ज़्यादा शाइन भी देगी और ज़्यादा अच्छी भी लगेगी और ज़्यादा सॉफ्ट स्किन होगी। पाँच से सात मिनट आप इसे अच्छे से रब कर लीजिए और उसके बाद आप इसे अच्छे से ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। तो मैं आपको मिलती हूँ वॉश करने के बाद। तो इस तरीके से आप अपना फेस अच्छे से ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए। आप देख सकते हैं मैंने अपना फेस वॉश कर लिया और स्किन भी काफ़ी अच्छी हो गई है और काफ़ी अच्छी लग रही है। पैक के लिए ये रेडी हो गई है स्किन, जिससे कि पैक अच्छे से हमारी स्किन में जाएगा और वो अच्छे से वर्क करेगा। पैक बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे बीटरूट पाउडर। मैंने यहाँ पे रेडीमेड बीटरूट पाउडर लिया है। अगर आप घर में उसे सुखाकर उसका पाउडर बनाना चाहते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं, या अगर आपने जूस लेना चाहते हैं उसका तो जूस भी ले सकते हैं। टू से थ्री स्पून आप जूस ले लीजिएगा। बीटरूट पाउडर हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको विटामिन सी मिलता है जो कि हमारी एंटी एजिंग के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। और ये ऐसा पाउडर है कि हमारी स्किन को काफ़ी अच्छा एक पिंकी ग्लो भी देता है, हमारी स्किन में एक पिंकीनेस आती है। बीटरूट पाउडर के साथ मैं ले रही हूँ वन स्पून एलोवेरा जेल। आप कोई भी एलोवेरा जेल ले सकते हैं, लेकिन आप प्लांट बेस्ड मत लीजिएगा, क्योंकि अगर आपको पैक थोड़ा सा भी बच जाता है या थोड़ा सा रह जाता है तो आप उसे स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं थोड़े एक दो दिन के लिए। तो आप अगर प्लांट बेस्ड लेंगे तो वो जल्दी से ख़राब हो जाएगा, लेकिन अगर आप मार्केट बेस्ड लेंगे तो वो एक दो दिन के लिए रह जाएगा, जो कि आप उसे रीयूज़ भी कर सकते हैं। एलोवेरा जेल हमारी स्किन में एक मॉइस्चराइज़र का काम करता है, जो कि हमारी स्किन में काफ़ी अच्छा ग्लो देता है और हमारी स्किन को ड्राई नहीं होने देता है। और स्पेशली ये हमारी स्किन को एक ठंडक भी देता है, जो कि हमारी स्किन में सन टैन की वजह से जो हमारी स्किन में इन्फ्लामेटरी प्रॉब्लम्स हो जाती है या थोड़ी सी रैशेज हो जाती हैं, उनको भी काफ़ी हद तक ये ठीक करता है। तो आप एलोवेरा जेल ज़रूर लीजिए। बाद में ले रही हूँ ग्लिसरीन, जो कि मैंने ये वाली ग्लिसरीन ली है। आप जो भी ग्लिसरीन यूज़ करते हैं आप वो ले सकते हैं। ये मैं हाफ स्पून ग्लिसरीन ले रही हूँ, जो कि ऑयली स्किन के भी अप्लाई कर सकते हैं और ड्राई स्किन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। और ग्लिसरीन एक ऐसी चीज़ है जो कि सभी क्रीम्स में और लोशंस में ज़रूर होती है, जो कि आपके स्किन के लिए काफ़ी अच्छी होती है। आप इसे summer winter every season use कर सकते हैं। और इसमें आपको हाइलुरोनिक एसिड का भी एक पार्ट मिलता है, जो कि आपकी स्किन में जो वाटर का कंटेंट है उसको पूरा करता है। इसके बाद मैं ले रही हूँ रोज़ वाटर। आप रोज़ वाटर उतना ही लीजिएगा जितना कि आपका पैक अच्छे से थोड़ा सा बन जाए, क्योंकि हम ज़्यादा डालेंगे तो हमारा पैक काफ़ी लिक्विड ही हो जाएगा। तो मैं थोड़ी सी ही बूंदें ले रही हूँ इसकी, जो कि मेरा पैक बन जाए। अगर आपको लगे कि आपका पैक थोड़ा गाढ़ा हो रहा है या थिक हो रहा है, आप इसे अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, तो आप थोड़ा सा रोज़ वाटर और मिक्स कर लीजिएगा। ये इस तरीके का पैक बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये देखिए, ये इस तरीके का पिंकी पिंकी पैक बन जाएगा। तो अब मैं इसे ब्रश की हेल्प से अप्लाई कर लूँगी। आप इजीली इसे ब्रश से अप्लाई कर सकते हैं। आप जब भी इसे अप्लाई करेंगे आप खुद महसूस करेंगे कि आपने अपनी स्किन को काफ़ी अच्छा एक फूड दिया है, जो कि आपकी स्किन हेल्दी रहेगी, नरिशमेंट रहेगी।
इस तरीके से आप अपने पूरे फेस पे और नेक पे अप्लाई कर लीजिए और 10 से 15 मिनट इसे अप्लाई कीजिए और उसके बाद आप इसे वॉश ऑफ कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने अपनी स्किन को क्लीन कर लिया है, वॉश कर लिया और मेरी स्किन भी काफ़ी अच्छी लग रही है और काफ़ी हेल्दी लग रही है और काफ़ी सॉफ्ट और सपल लग रही है, जिससे कि मेरी स्किन में भी खुद को महसूस होता है कि मैंने आज कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट दिया अपनी स्किन को। तो आप जब भी इस पैक को अप्लाई करेंगे, आप मेरे साथ इसके जो रिव्यूज़ हैं ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स का वेट रहेगा। इस उम्मीद से कि आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करेंगे। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye.